ਹੋ ਗੋਰੀ ਗਰਦਨ ਤੇਰੀ ਆਸਰਾਹੀ ਬਣ ਗਈ ਨੀ, ਮਰ ਜਾਣੀਏ ਤੂੰ ਕਾਰਨ ਤਬਾਹੀ ਬਣ ਗਈ ਨੀ, ਜਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੀ ਮੈਥੋਂ ਜੋ।
Hello students, how are you? I hope you are doing well and enjoying your studies. My name is ANJO, your backup teacher, and you are watching my channel ORGANJO Chem. Let's start our interaction. इस video lecture में हम लोग जानेंगे कि अल्कोहल का ऑक्सीडेशन किस तरह से किया जा सकता है। अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के लिए मेटल बेस और नॉन मेटल बेस दोनों तरह के रिएजेंट यूज किए जा सकते हैं। बट इस video lecture में हम लोग ऐसे रिएजेंट को डिस्कस करेंगे जो Chromium बेस्ड हो, यानी आज इस video lecture में हम लोग Chromium ऑक्सीडेंट के थ्रू अल्कोहल के ऑक्सीडेशन को कंसिडर करेंगे। अल्कोहल के ऑक्सीडेशन को स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे ये जानना जरूरी है कि अल्कोहल होते क्या हैं। अगर मान लीजिए हमारे पास OH फंक्शनल ग्रुप है और OH फंक्शनल ग्रुप किसी ऐसे कार्बन से जुड़ा हुआ है जो sp3 hybridise हो, तो ऐसे OH को हम अल्कोहल कहते हैं। अल्कोहल की डिग्री जानने के लिए यहाँ पे इन तीनों एग्जाम्पल में जो R है, इस R को हम एल्काइल ग्रुप मान लेते हैं, यानी ये ऐसा ग्रुप है जिसमें कार्बन प्रेजेंट है। अगर हम OH की बात करें, अगर OH जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये कार्बन फर्दर डायरेक्टली कितने कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये इसकी डिग्री कहलाती है। जैसे इस केस में OH इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन फर्दर इस एक R से जुड़ा हुआ है। इस R को हम एल्काइल ग्रुप मान रहे हैं, इसलिए ये कार्बन केवल एक कार्बन से जुड़ा हुआ होगा, इसलिए इसकी डिग्री 1 डिग्री होगी, यानी ये 1 डिग्री अल्कोहल कहलाएगा। इसी तरीके से सेकंड केस में ये OH इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन फर्दर दो कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल हुआ और इसी तरीके से ये हमारे पास थर्ड डिग्री अल्कोहल हुआ। अगर हम इसके ऑक्सीडेशन की बात करें और 1 डिग्री अल्कोहल में बेसिकली होता क्या है, जब इसका ऑक्सीडेशन किया जाता है तो इस OH से एक H और इसके इस कार्बन से एक H, यानी यहां से H2 remove हो जाता है और H2 remove होने से ये 1 डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है। और जब इसका फर्दर ऑक्सीडेशन हो तो इस एल्डिहाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन हो जाती है। इसी तरीके से जो सेकेंड डिग्री अल्कोहल होता है उसमें भी एक H इस OH से निकलता है और दूसरा H इस कार्बन से निकलता है, तो यानी अगेन यहां से H2 निकल जाएगा, जिससे सेकेंड डिग्री अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट हो जाता है। अगर हम थर्ड डिग्री अल्कोहल की बात करें तो थर्ड डिग्री अल्कोहल में इस OH से हम एक H निकाल सकते हैं, बट इस कार्बन पर डायरेक्टली H एब्सेंट है, कोई भी ऐसा H नहीं है जो इसके साथ डायरेक्टली जुड़ा हुआ है, यानी कि थर्ड डिग्री अल्कोहल से अब H2 निकालना, H2 को रिमूव करना पॉसिबल नहीं होगा, इसलिए थर्ड डिग्री अल्कोहल का नॉर्मल कंडीशन में ऑक्सीडेशन नहीं हो सकता। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल है उससे कीटोन जो होता है वो मेन प्रोडक्ट या मेजर प्रोडक्ट बनता है, बट कुछ स्पेसिफिक कंडीशन में इस कीटोन को फर्दर ऑक्सीडाइज किया जा सकता है।
अगर मान लीजिए हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल दिया गया है, अगर हम कंडीशन को बेसिक कंडीशन मेंटेन करके रखेंगे और कंडीशन को कूल कंडीशन मेंशन करके रखेंगे, यानी कूल कंडीशन में और बेसिक कंडीशन में सेकेंड डिग्री अल्कोहल का मेजर प्रोडक्ट जो होता है वो कीटोन होता है। अगर कंडीशन में हम टेम्परेचर इंक्रीज कर देंगे तब सेकेंड डिग्री का फर्दर ऑक्सीडेशन हो जाता है और इसका ऑक्सीडेशन पॉपऑफ रूल से होता है, जिसको हम सेपरेट वीडियो में कंसिडर करेंगे। अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के लिए जितने भी Chromium बेस्ड रिएजेंट यूज किए जाते हैं इनमें Chromium हेक्सावेलेंट कंडीशन में होता है, जो कि रिड्यूस होकर Chromium प्लस थ्री कंडीशन में चला जाता है। फॉर एग्जाम्पल CrO3 जिसमें Chromium प्लस सिक्स कंडीशन में होता है, इस CrO3 को हम क्रोमियम ट्राइऑक्साइड या फिर Chromium सिक्स ऑक्साइड या इसे हम क्रोमिक एनहाइड्राइड भी कहते हैं, क्योंकि H2cro4 हमारे पास chromic acid होता है। अगर इसमें से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो जाए तो हमारे पास CrO3 यानी क्रोमियम ट्राइऑक्साइड की फॉर्मेशन हो जाती है। या इसे हम ऐसा भी समझ सकते हैं, जब CrO3 में वाटर का एडिशन किया जाता है तो इससे H2cro4 chromic acid की फॉर्मेशन होती है। CrO3 यानी कि क्रोमियम ट्राइऑक्साइड दो कंडीशन में यूज किया जाता है। एक तो वो एनहाइड्रस कंडीशन में यूज होता है, जब एनहाइड्रस कंडीशन में यूज होता है तब इसका कलर डार्क पर्पल होता है। इसी तरीके से CrO3 wet condition यानी एक्वस कंडीशन में भी यूज होता है, तब इसका कलर रेड ऑरेंज कलर होता है। अल्कोहल के ऑक्सीडेशन में यूज होने वाले Chromium बेस्ड रिएजेंट को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं और ये कैटेगरी डिपेंड होती है रिएक्शन की कंडीशन कैसी है। अगर रिएक्शन में एक्वस कंडीशन है तो इन रिएजेंट को हम एक्वस ऑक्सीडेंट्स कहते हैं। इसमें हम H2cro4 यानी chromic acid, chromate salt, dichromate salt और परमैंगनेट सोल्ट को यूज कर सकते हैं। और मान लीजिए रिएक्शन एनहाइड्रस कंडीशन में करवाई जा रही है तो इन ऑक्सीडेंट को हम एनहाइड्रस ऑक्सीडेंट्स कह देते हैं। इसमें हम PCC, PDC, Collins reagent और sarett reeagent को यूज कर सकते हैं। अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के दौरान बनने वाले प्रोडक्ट के बेस पर इन सभी ऑक्सीडेंट्स को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक हमारे पास स्ट्रॉन्ग oxidizing agents होते हैं और दूसरे हमारे पास वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। अब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से मतलब क्या होता है, इसको हम अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पे हम दो तरह की एब्रीवेशन यूज कर रहे हैं। एक एब्रीवेशन में WO लिखा हुआ है जिसका मतलब वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। दूसरी एब्रीवेशन में SO लिखा हुआ है जिसका मतलब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अगर वन डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ करवाते हैं तो इस कंडीशन में एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होती है और रिएक्शन फर्दर नहीं हो पाती, यानी इसमें एल्डिहाइड जो होता है वो मेजर प्रोडक्ट बनता है। अगर वन डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ करवाई जाए तो इसमें पहले एल्डिहाइड बनता है। यहाँ पर रिएक्शन को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है और इस एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन होने से हमारे पास carboxylic acid as a major product बनता है।
अगर हम सेकेंड डिग्री अल्कोहल की बात करें, चाहे हम वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करें या फिर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करें, दोनों ही कंडीशन में सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन की फॉर्मेशन होती है। और जब तक कंडीशन बेसिक रहेगी और रिएक्शन का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, इस कीटोन का फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं होता। अगर टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए तो ऐसी कंडीशन में जो कीटोन है पॉप ऑफ रूल के थ्रू ऑक्सीडाइज हो जाता है, जिसको हम सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसी तरीके से जो थर्ड डिग्री अल्कोहल होता है उसमें चाहे हम वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करें या फिर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यूज करें, नॉर्मल कंडीशन में इसका ऑक्सीडेशन ही नहीं होता। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स की। यहाँ पर टोटल तीन तरीके के स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मेंशन है, इनको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। नंबर ए, Jones reagent. इस रिएजेंट में C R O three aqueous acidic medium में होता है। इस रिएजेंट को हम डिफरेंट तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नंबर बी, सोडियम या पोटेशियम मेटल के क्रोमेट सॉल्ट को एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में यूज किया जाए। नंबर सी, सोडियम या पोटेशियम मेटल के डाइक्रोमेट सॉल्ट को एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में यूज किया जाए। इन तीनों में से कोई भी रिएजेंट हो, इनका जो मेन कंपोनेंट होता है या इनका जो मेन केमिकल होता है वो हमारे पास एच टू सी आर ओ फोर यानी chromic acid होता है। इन तीनों रिएजेंट के थ्रू मिलने वाला H two C R O four chromic acid strong oxidising agent की तरह काम करता है और वन डिग्री अल्कोहल के साथ रिएक्ट करके फाइनल कंपाउंड की फॉर्म में कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन करता है, जो कि रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट होता है। अगर इस रिएक्शन के मैकेनिज्म की बात की जाए तो सबसे पहले वन डिग्री अल्कोहल और एच टू सी आर ओ फोर यानी chromic acid आपस में रिएक्ट करते हैं। इस रिएक्शन में पहले स्टेप में वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होता है और जिससे क्रोमेट एस्टर की फॉर्मेशन हो जाती है। रिएक्शन का सेकंड स्टेप स्लो होता है जो कि आरडीएस स्टेप कहलाता है और इसमें यहां से कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, जिससे कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है और साइमल्टेनियसली इस रिएक्शन के इस स्टेप में एच टू सी आर ओ three release हो जाता है। रिएक्शन में बनने वाला ये एल्डिहाइड यहाँ पे स्टेबल नहीं रह पाता और बनने वाला एल्डिहाइड वापस वाटर के साथ रिएक्शन करता है, जिससे हमारे पास जेम डायोल की फॉर्मेशन होती है, यानी एक ऐसे कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है जिसमें एक कार्बन पर दो OH ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। और प्रीवियस वीडियोस में हमने देखा है कि जो जेम डायोल होता है वो एक कार्बन पर दो OH ग्रुप प्रेजेंट होने के कारण इनमें रिपल्शन बढ़ जाता है और ये कंपाउंड अनस्टेबल होता है। अब ये कंपाउंड वापस एच टू सी आर ओ फोर के साथ रिएक्शन करता है और यहां से वाटर मॉलिक्यूल को रिलीज कर देता है और बनने वाला कंपाउंड रिएक्शन के आखिरी स्टेप में अब यहां से इस कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड को ब्रेक कर लेता है जिससे कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है। और जैसे ही यहाँ से Cr oxygen bond break होता है H2CrO3 इस रिएक्शन में साइड प्रोडक्ट बन जाता है और ये स्टेप जो होता है रिएक्शन का आरडीएस स्टेप कहलाता है और इसमें फाइनल मेजर कंपाउंड की फॉर्म में कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन होती है। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि इस एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन इसलिए हुआ है क्योंकि ये वाटर से रिएक्ट करके जेम डायोल की फॉर्मेशन करता है। इसका मतलब ये है जब कभी भी रिएक्शन का मीडियम एक्वस होगा तो वन डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड बनने के बाद जेम डायोल बनाते हुए फाइनली कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन कर देगा। और अगर रिएक्शन का मीडियम एनहाइड्रस हुआ यानी वाटर उसमें अगर प्रेजेंट ही नहीं हुआ, ऐसी कंडीशन में वन डिग्री अल्कोहल के थ्रू केवल एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होगी जो रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट होगा, क्योंकि जब वाटर एब्सेंट होगा तो इसमें डायोल बनने की पॉसिबिलिटी नहीं रह पाएगी, इसलिए इस एल्डिहाइड का फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं हो पाएगा। इस पूरे मैकेनिज्म के दौरान बनने वाला साइड प्रोडक्ट H2CrO3 में Chromium plus four oxidation state में होता है और ये Chromium plus four oxidation state redox disproportionation reaction के थ्रू Chromium प्लस थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। यानी इस पूरी रिएक्शन में हमारे पास स्टार्टिंग में Chromium प्लस छह था जो रिड्यूस होकर Chromium प्लस तीन में कन्वर्ट हो जाता है। अगर रिएक्शन के आखिरी स्टेप की बात की जाए तो इसका आखिरी स्टेप जो होता है ये E2 elimination reaction के थ्रू होता है। इस पूरे मैकेनिज्म में आपने दो इंटरेस्टिंग चीज नोट करी होगी कि अगर हम वन डिग्री अल्कोहल लेते हैं और उससे एल्डिहाइड बनता है, इस रिएक्शन का लास्ट स्टेप आरडीएस था और उसी एल्डिहाइड को अगर हम कैरी फॉरवर्ड करके ऑक्सीडाइज करते हैं तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है और इस रिएक्शन का लास्ट स्टेप जो E2 reaction था वो आरडीएस था। इसका मतलब ये है कि अगर हमने वन डिग्री अल्कोहल लिया तो डायरेक्ट हमको कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन हो सकती है, यानी उसमें बीच में बनने वाला एल्डिहाइड को हम आइसोलेट नहीं कर सकते। अगर हमने सिर्फ एल्डिहाइड लिया तब Jones reagent के थ्रू उसको हम कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर सकते हैं, तब इस रिएक्शन का आखिरी स्टेप आरडीएस स्टेप होगा। चाहे इसमें पहला स्टेप आरडीएस हो या सेकंड स्टेप आरडीएस हो, दोनों ही आरडीएस में कॉमन चीज ये है कि इसमें कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड जो होता है वो ब्रेक होता है। अब बात करते हैं rate of oxidation. Rate of oxidation को समझने के लिए हम टोटल तीन तरह के एग्जाम्पल को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट को डिस्कस करते हैं। अभी हमने देखा था कि OH ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा होता है मैकेनिज्म में वो वाला कार्बन अपने H को ब्रेक करता है, यानी इस मॉलिक्यूल में CH bond break होगा और इस मॉलिक्यूल में CD bond break होगा। चूंकि CD bond की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है इसलिए CD बॉन्ड को ब्रेक करना उतना आसान नहीं होगा, जबकि CH बॉन्ड की स्ट्रेंथ कम होने के कारण ये RDS में जल्दी ब्रेक हो पाएगा। तो इन दोनों अल्कोहल में से अगर रेट ऑफ ऑक्सीडेशन की बात की जाए तो इसका CH बॉन्ड जल्दी ब्रेक हो जाएगा और CH बॉन्ड RDS स्टेप में ब्रेक होगा, इसलिए इस अल्कोहल की जो रेट ऑफ ऑक्सीडेशन होगी वो ज्यादा आएगी। इसी तरह एग्जाम्पल नंबर सेकंड में हमारे पास तीन तरह के अल्कोहल दिए गए हैं। अगर इस रिएक्शन के मैकेनिज्म को कंसिडर करें तो रिएक्शन में OH बॉन्ड ब्रेक होने के कारण इसमें क्रोमेट एस्टर की फॉर्मेशन होती है, यानी OH बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए इस O और H के बीच में जो बॉन्ड होगा वो वीक होना चाहिए, या हम ऐसा कह लें कि अल्कोहल में जितना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होंगे उतना OH बॉन्ड जो होगा वीक हो जाएगा। जैसे यहाँ पर तीन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप F लगे हैं, इसमें दो लगे हैं और इसमें एक लगा है, तो इस वाले अल्कोहल में ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होने के कारण ये इस O और H के बीच के बॉन्ड को वीक कर देंगे, जिससे ये बॉन्ड जल्दी टूटेगा। इस कारण से इन तीनों अल्कोहल में जो फर्स्ट है जिसमें तीन माइनस आई ग्रुप है उसकी रेट सबसे ज्यादा होगी, और जो थर्ड है जिसमें केवल एक माइनस आई ग्रुप प्रेजेंट है उसकी रेट सबसे स्लो होगी। इसी तरह से एग्जाम्पल नंबर थर्ड में हमारे पास दो तरह के एल्डिहाइड दिए गए हैं और दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस ये है इसमें कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड है, इसमें कार्बन और ड्यूटेरियम का बॉन्ड है। अगर इन दोनों का Jones oxidation किया जाए तो हमने मैकेनिज्म ये देखा है कि इस एल्डिहाइडिक कार्बन पर प्रेजेंट H या D जो होता है वो RDS स्टेप में ब्रेक होता है। इस वाले एल्डिहाइड में H बॉन्ड ब्रेक होगा, इस वाले एल्डिहाइड में D बॉन्ड ब्रेक होगा। क्योंकि कार्बन D बॉन्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होने के कारण ये बॉन्ड स्लो ब्रेक होगा और इस एल्डिहाइड में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की स्ट्रेंथ वीक होने के कारण ये जल्दी ब्रेक होगा। चूंकि ये भी RDS में ब्रेक हो रहा है तो इन दोनों एल्डिहाइड में जो Jones oxidation के थ्रू रेट आएगी वो इस वाली एल्डिहाइड की रेट ज्यादा आएगी। मान लीजिए हमारे पास कोई वन डिग्री अल्कोहल है, इसकी रिएक्शन चाहे Jones reagent से करवाएं या डाइक्रोमेट सोल्ट से करवाएं या फिर क्रोमेट सोल्ट से करवाएं, इन तीनों ही कंडीशन में वन डिग्री अल्कोहल के थ्रू कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन होती है जो इस रिएक्शन का फाइनल मेजर प्रोडक्ट होता है। अगर सेकेंड डिग्री अल्कोहल हो तो इन तीनों रिएजेंट की प्रेजेंस में कीटोन की फॉर्मेशन होती है और थर्ड डिग्री अल्कोहल इन तीनों रिएजेंट के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं देता। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो Jones reagent होता है इसकी रिएक्शन जो होती है जीरो डिग्री से ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड के इन बिटवीन कैरी की जाती है। अगर हमारे पास रिएक्शन में रूम टेम्परेचर दिया हुआ है या फिर रिएक्शन का टेम्परेचर ही नहीं दिया हुआ, ऐसी कंडीशन में one degree alcohol Jones reagent के साथ रिएक्शन करके कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन करता है, जैसा कि अभी हमने इसमें डिस्कस किया था। बट रिएक्शन का टेम्परेचर हमारे पास जीरो डिग्री सेंटीग्रेड दे दिया जाए, ऐसी कंडीशन में one degree alcohol Jones reagent के साथ रिएक्शन करके एल्डिहाइड की फॉर्मेशन करता है।
तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की कैटेगरी में अभी हमने तीन रीजेंट को देखा, जिसमें से एक हमारे पास Jones reagent था, एक हमारे पास dichromate in the presence of acidic medium या फिर chromate in the presence of acidic medium था। इन दोनों का काम बिल्कुल सिमिलर था। अगर इन दोनों रिएजेंट का KMnO4 के साथ कंपैरिजन किया जाए तो ये तीनों रिएजेंट्स अल्कोहल के साथ बिल्कुल सिमिलर रिएक्शन देते हैं। जैसे वन डिग्री अल्कोहल के साथ इन तीनों रिएजेंट के थ्रू कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन होती है, जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट होता है, और ये रिएक्शन इन तीनों रिएजेंट के थ्रू हो सकती है। इसी तरीके से सेकेंड डिग्री अल्कोहल के साथ कीटोन की फॉर्मेशन होती है और तीनों ही रिएजेंट इस रिएक्शन को प्रोसीड करते हैं, और थर्ड डिग्री अल्कोहल के साथ कोई रिएक्शन नहीं होती और ये तीनों ही रिएजेंट इसके साथ सेम बिहेव करते हैं। तो इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस फिर क्या है? इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि जो हमारे पास डाइक्रोमेट और KMnO4 होता है, ये एल्कीन के सी डबल बॉन्ड सी और एल्काइन के सी ट्रिपल बॉन्ड सी के साथ रिएक्शन दे सकते हैं और ये रिएक्शन बिल्कुल ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस के सिमिलर होती है। वैसे तो इस वीडियो का जो टाइटल था वो Chromium बेस्ड ऑक्सीडेंट थे, बट यहाँ पर हम KMnO4 को भी कंसिडर कर रहे हैं। KMnO4 जो होता है, जिसे हम पोटेशियम परमैंगनेट कहते हैं, इसके थ्रू एल्कीन, एल्काइन और अल्कोहल के साथ साथ एरोमेटिक साइड चेन का ऑक्सीडेशन होता है। बट यहाँ पर हम KMnO4 के केवल उन्हीं प्रॉपर्टीज को स्टडी कर रहे हैं जिसमें ये एल्कीन और एल्काइन के साथ साथ अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करता है। यहाँ पर KMnO4 को अल्कोहल के रिस्पेक्ट में इस वीडियो में लेने का मेन कारण ये है कि जो KMnO4 होता है वो टेक्निकली h2cro4 के सिमिलर होता है, क्योंकि दोनों में ही जो सेंट्रल मेटल होती है वो चार ऑक्सीजन से घिरी रहती है और अगर इसमें MnO4 negative में Mn की ऑक्सीडेशन स्टेट की बात की जाए तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन होती है और Chromium में ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती है वो प्लस सिक्स होती है। यहाँ पर क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम एल्कीन का ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कंसिडर कर रहे हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई एल्कीन है, अगर इसका ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस किया जाए तो इसमें क्या करते हैं, जो एल्कीन का कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड हो उसको रिमूव कर देते हैं और रिमूव करने के बाद इस एग्जाम्पल में हमारे पास दो फ्रेगमेंट आ जाते हैं और जिस कार्बन से डबल बॉन्ड रिमूव करा है उस कार्बन पर डबल बॉन्ड ओ ऐड कर देते हैं। इस तरह से हमारे पास ये दो प्रोडक्ट बनते हैं। अब करना क्या है कि हमको सी डबल बॉन्ड सी के रिस्पेक्ट में एल्डिहाइडिक एच को पहचानना है, यानी इस सी डबल बॉन्ड सी के इस कार्बन पर जो डायरेक्ट एच होगा उसको हम एल्डिहाइडिक एच कहेंगे। जैसे इसमें हमारे पास एक एल्डिहाइडिक एच है, जबकि इस कंपाउंड में हमारे पास एल्डिहाइडिक एच नहीं है। चूंकि हम ओजोनोलिसिस ऑक्सीडेटिव कर रहे हैं तो ये एल्डिहाइडिक एच जो होता है इसका फर्दर ऑक्सीडेशन हो जाता है और ऑक्सीडाइज होने के बाद ये एल्डिहाइडिक एच ओ एच में कन्वर्ट हो जाता है। यानी इस तरह से इस एल्कीन के ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस से हमारे पास एक कार्बोक्सिलिक एसिड और एक कीटोन की फॉर्मेशन हो जाती है। अगर एल्कीन के ऑक्सीडेशन के रिस्पेक्ट में KMnO4 की बात की जाए तो जो KMnO4 होता है वो किसी भी एल्कीन या एल्काइन का बिल्कुल उसी तरीके से ऑक्सीडेशन करता है जिस तरह से एल्कीन का ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में हमने किया था। यानी इसमें बेसिकली हम क्या करेंगे कि सेम बिल्कुल उसी तरीके से प्रोडक्ट बना देंगे। तो फिर क्या दोनों के प्रोडक्ट सेम आएंगे? यानी एसिडिक मीडियम में KMnO4 लिया गया है या फिर बेसिक मीडियम में KMnO4 लिया गया है, इन दोनों ही कंडीशन में क्या हमको ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस से प्रोडक्ट बनाना है? तो इसमें ध्यान ये रखना है, अगर हमारे पास एसिडिक मीडियम में KMnO4 use किया गया है तो बिल्कुल वही सेम प्रोडक्ट हमने बनाना है जो हमने ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में बनाया है। बट अगर हमारे पास KMnO4 basic medium में दिया गया है और बनने वाले प्रोडक्ट में यहाँ पर एसिडिक H है तो इस बेस के साथ एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, तो यहाँ पर बेसिक मीडियम में कार्बोक्सिलिक एसिड ना बनकर कार्बोक्सिलेट सोल्ट बनेगा और जिस प्रोडक्ट में एसिडिक H नहीं है उसको हम बेसिक मीडियम में as it is carry forward कर देंगे। जैसे इस एग्जांपल में हमारे पास एक एल्कीन दी गई है, इस एल्कीन की तीन रिएक्शन करवाई जा रही है। पहली रिएक्शन में इसका ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस किया गया है। इसमें भी हम क्या करेंगे, इस कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड को रिमूव करेंगे और इन दोनों sp2 carbon पर हम डबल बॉन्ड O लगा लेंगे और एल्डिहाइडिक जो H होगा इसको फर्दर OH में कन्वर्ट कर देंगे। तो इस तरह से हमारे पास ये डाइकार्बोक्सिलिक एसिड इसका फाइनल मेजर प्रोडक्ट बनेगा। अगर हमारे पास KMnO4 acidic medium में दिया गया है तो बिल्कुल वही प्रोडक्ट हम ड्रॉ कर लेंगे जो हमने ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में ड्रॉ किया था। अगर बेसिक मीडियम में KMnO4 use हो रहा है तो जो ऑक्सीडेटिव KMnO4 के वक्त जो हमने प्रोडक्ट बनाया है उसमें एसिडिक H को पहचानना है और उसको इस बेस के साथ एसिड बेस रिएक्शन कर देनी है, यानी इस यानी कि बेसिक मीडियम में डाइकार्बोक्सिलिक सोल्ट की फॉर्मेशन होती है। अब हम बात करते हैं वीक oxidizing agents की। नंबर वन, pyridinium chloro chomate, जिसे हम PCC भी कहते हैं, इसमें CrO3 की reaction in the presence of HCl और पिरिडीन करवाई जाती है, जिससे हमारे पास ऑरेंज सॉलिड PCC यानी pyridinium chloro chomate की फॉर्मेशन होती है। और चूंकि इस रिएक्शन में HCl use होता है इसलिए PCC का जो रिएक्शन मीडियम होता है वो एसिडिक होता है और PCC के थ्रू होने वाले ऑक्सीडेशन को हम कोरेसज ऑक्सीडेशन कहते हैं। नंबर सेकेंड, pyridinium dichromate, जिसे हम PDC कहते हैं, इसमें CrO3 की reaction in the presence of water and pyridine की जाती है, जिससे हमारे पास एक ऑरेंज कलर सॉलिड की फॉर्मेशन होती है जो कि pyridinium dichromate कहलाता है। अगर पिरिडीन के सिंबल को हम PY से यूज करें तो इसको हम इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। PDC और PCC में सबसे बड़ा डिफरेंस है कि जो PCC होता है उसमें HCl के कारण इसका मीडियम ज्यादा एसिडिक होता है, जबकि PDC में यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल होते हैं, इसलिए ये PCC के कंपैरिजन में लेस एसिडिक होता है। नंबर थर्ड, Collines reagent, जिसे हम कॉलिन्स रेडक्लिफ रिएजेंट भी कहते हैं। इसमें CrO3 और पिरिडीन वन इज टू टू के रेशियो में लिया जाता है। इसको हम कई तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस Collines reagent को रिएक्शन से पहले बनाया जाता है और आइसोलेटेड सॉलिड की फॉर्म में इसको रख सकते हैं, यानी कि इसको रिएक्शन के दौरान बनाने की जरूरत नहीं रहती। और रिएक्शन के अगर सॉल्वेंट की बात करें तो इसकी रिएक्शन जो होती है वो डीसीएम यानी डाइक्लोरोमीथेन में की जाती है। नंबर फोर, sarett reeagent, इसमें CrO3 और पिरिडीन जो होता है वो वन इज टू वन के रेशियो में लिया जाता है। इसको भी हम कई तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और Collines reagent और sarett reeagent की सबसे बड़ा डिफरेंस ये होता है कि Collines reagent में पिरिडीन की अमाउंट ज्यादा होती है, इसलिए रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद फाइनल कंपाउंड को पिरिडीन में से आइसोलेट करना आसान नहीं रहता है। इसलिए इस रिएक्शन में जब पिरिडीन को CrO3 के साथ वन इज टू वन रेशियो में लिया जाता है तो इसे हम sarett reeagent कहते हैं और इस रिएजेंट को इन सीटू यानी रिएक्शन के दौरान ही प्रिपरेशन किया जाता है। अगर इन दोनों रिएजेंट के रिगार्डिंग हम लेबोरेटरी प्रिकॉशन की बात करें तो इस रिएक्शन में जो पिरिडीन होता है उसके अंदर CrO3 को मिक्स किया जाता है। यानी कि ध्यान रखने वाली बात यह है कि मान लो हमारे पास कोई रिएक्शन वेसल है, उसमें पिरिडीन को लेकर बाद में उसमें CrO3 add किया जाता है। अगर इसका रिवर्स कर दिया जाए कि हम CrO3 नीचे ले लें और ऊपर से पिरिडीन डालें तो रिएक्शन एक्सट्रीमली एक्सोथर्मिक होगी, जिससे एक्सप्लोजन होने की पॉसिबिलिटी बनी रहेगी। इसका मतलब ये हुआ ये चारों reagent PCC, PDC, Collins reagent और sarett reagent weak oxidizing agent की तरह काम करते हैं और जब इनकी रिएक्शन वन डिग्री अल्कोहल के साथ की जाती है तो इन चारों में से कोई एक लेने पर हमारे पास फाइनल कंपाउंड की फॉर्म में एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होती है, जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट बनता है। चूंकि इनमें वाटर एब्सेंट होता है इसलिए इस एल्डिहाइड से जेमडायोल नहीं बन पाता, इसलिए इसका फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता। अगर सेकेंड डिग्री अल्कोहल में इनमें से कोई भी एक रिएजेंट लिया जाए तो कीटोन की फॉर्मेशन होती है जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट बनता है और इनमें से किसी भी रिएजेंट के थ्रू थर्ड डिग्री अल्कोहल के साथ कोई भी रिएक्शन नहीं होती है।
इन चारों रिएजेंट की एक और स्पेशलिटी ये होती है कि ये वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होने के कारण किसी भी तरीके से एल्कीन के सी डबल बॉन्ड सी के साथ या फिर एल्काइन के सी ट्रिपल बॉन्ड सी के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं देते हैं। एग्जाम्पल में जो हमारे पास स्टार्टर है, इसकी दो रिएक्शन करवाई जा रही है। एक रिएक्शन PCC के साथ है और दूसरी रिएक्शन Jones reagent के साथ है। और जो हमारे पास स्टार्टर है, इसमें स्पेशलिटी क्या है, इसमें वन डिग्री अल्कोहल ग्रुप है, सेकेंड डिग्री अल्कोहल है, थर्ड डिग्री अल्कोहल है, इसके साथ साथ इसमें एल्डिहाइड ग्रुप भी प्रेजेंट है। अगर हम PCC, PDC, कॉलिन्स या sarett reeagent यूज कर रहे हैं तो एल्डिहाइड के साथ कभी भी रिएक्शन नहीं करनी है और ये एल्डिहाइड रिएक्शन में as it is carry forward करना है। और वन डिग्री अल्कोहल के साथ एल्डिहाइड की फॉर्मेशन करेंगे, सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन की फॉर्मेशन करेंगे और थर्ड डिग्री अल्कोहल के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करेंगे। अगर मान लो ये रिएक्शन Jones reagent के साथ होती तो सबसे बड़ा डिफरेंस ये आता, जो वन डिग्री अल्कोहल होता है वो पहले एल्डिहाइड में कन्वर्ट होता है और फिर जाके वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होता है। इसका मतलब ये हुआ Jones reagent या फिर के एम एन ओ फोर या फिर के to C R to seven, ये जो पावरफुल स्ट्रॉन्ग oxidizing agents है ये एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, इसलिए ये जो एल्डिहाइड होगा इसको हम कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देंगे। और सेकेंड डिग्री अल्कोहल के साथ सबकी रिएक्शन सेम होती है, सभी रिएजेंट उसके साथ कीटोन की फॉर्मेशन करते हैं और थर्ड डिग्री अल्कोहल के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं होगी। किस तरह से PCC के थ्रू हम वन डिग्री अल्कोहल से एल्डिहाइड की फॉर्मेशन कर सकते हैं, इसको हम इस मैकेनिज्म से समझ सकते हैं। PCC यानी pyridinium chloro chomate में प्रेजेंट जो क्लोरोक्रोमेट पार्ट होता है वो इस रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है और इसमें Chromium का ऑक्सीडेशन स्टेट जो होती है वो प्लस सिक्स होती है। क्योंकि ये इस रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल की तरह काम करता है और ये OH से इलेक्ट्रॉन लेता है, तो बेसिकली इसमें होता क्या है, सीआरओ बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाते हैं और अब OH इसमें न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करता है और इस Chromium को इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। इलेक्ट्रॉन के डोनेशन होने के कारण इस OH पर पॉजिटिव चार्ज का जनरेशन हो जाता है और इस O पे नेगेटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो जाती है। रिएक्शन के अगले स्टेप में इंटरनल प्रोटॉन ट्रांसफर होता है, यहाँ से ये H पॉजिटिव इन दोनों में से किसी O नेगेटिव के पास शिफ्ट हो जाता है, जिससे हमारे पास अगेन एक इंटरमीडिएट कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है। अब रिएक्शन के अगले स्टेप में इस O नेगेटिव के इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट होते हैं, जिससे Cl नेगेटिव इस रिएक्शन में रिलीज हो जाता है और क्रोमेट एस्टर की फॉर्मेशन होती है। रिएक्शन के इस स्टेप में निकलने वाला Cl नेगेटिव अब रिएक्शन के अगले स्टेप में बेस की तरह काम करता है और अब ये Cl नेगेटिव इस H को एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है, जिससे ये कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन जो है ये कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में शिफ्ट हो जाते हैं, जिससे कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है और यहाँ से OCR बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो जाता है। और जैसे ही ये बॉन्ड ब्रेक होता है हमारे पास साइड प्रोडक्ट की फॉर्म में H2CrO3 formation हो जाता है और मेन प्रोडक्ट की फॉर्म में एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होती है। इस रिएक्शन में बनने वाला H2CrO3 में जो Chromium होता है वो प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है और ये H2CrO3 redox disproportionation reaction के थ्रू Chromium प्लस थ्री कंडीशन में कन्वर्ट हो जाता है। और इस रिएक्शन के अगर आखिरी स्टेप की बात की जाए जिसमें Cl negative base की तरह काम कर रहा है, अगर इस स्टेप के मैकेनिज्म की बात की जाए तो ये हमारे पास एक E2 type का एलिमिनेशन रिएक्शन होती है। चूंकि PCC यानी pyridinium chloro chomate की फॉर्मेशन के वक्त HCl को यूज किया जाता है, इसलिए इसका जो रिएक्शन मीडियम होता है वो एसिडिक होता है। और कई बार ऐसा देखा गया है कि वन डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के दौरान PCC के थ्रू कुछ साइड रिएक्शन भी पॉसिबल हो जाती है। अब मान लो हमारे पास एक ऐसा स्टार्टर है जिसमें वन डिग्री अल्कोहल है, जब इसकी रिएक्शन PCC के साथ की जाती है तो इनिशियली इससे वन डिग्री अल्कोहल के थ्रू एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होती है। चूंकि रिएक्शन का मीडियम एसिडिक होता है इसलिए इस कार्बोनिल कंपाउंड का इस H positive के साथ प्रोटोनेशन हो जाता है, जिससे प्रोटोनेटेड कार्बोनिल कंपाउंड की फॉर्मेशन होती है। और जैसे ही अब CO bond के इलेक्ट्रॉन इस O की तरफ शिफ्ट होते हैं, इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन होती है और यहाँ से जो डबल बॉन्ड है इस तरह से माइग्रेट करता है कि यहाँ पर नेगेटिव चार्ज और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज की फॉर्मेशन हो। क्योंकि इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज था, इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है, तो ये दोनों आपस में बॉन्ड की फॉर्मेशन कर लेते हैं और नेट पॉजिटिव चार्ज इस कार्बन पर आ जाता है। और इस पॉजिटिव चार्ज के थ्रू अब एल्कीन की फॉर्मेशन हो जाती है, यानी कि PCC के साथ वन डिग्री अल्कोहल के कारण इसमें साइड रिएक्शन के कारण ये फाइनल प्रोडक्ट की फॉर्मेशन होती है जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट होता है। अगर हमारे स्टार्टर की रिएक्शन PCC के साथ करवाएं और उसमें बफर की फॉर्म में सोडियम एसीटेट यूज करें तो इस साइड रिएक्शन को हम अवॉइड कर सकते हैं और इसमें वन डिग्री अल्कोहल जो होगा वो एल्डिहाइड में ही कन्वर्ट होगा। फाइनल इसके थ्रू कोई भी साइड रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी क्योंकि इस बफर के थ्रू अब इसका जो मीडियम होगा वो एसिडिक नहीं रह पाएगा। बिल्कुल सेम इसी तरीके से अगर हमारे पास इस स्टार्टर की रिएक्शन PCC के साथ करवाई जा रही है तो इसमें PCC के एसिडिक मीडियम के कारण साइड रिएक्शन हो जाएगी और बिल्कुल सेम मैकेनिज्म के थ्रू इस फाइनल कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट होगा। अगर हम PCC के साथ sodium acetate as a buffer use कर लेंगे, ऐसी कंडीशन में ये वन डिग्री अल्कोहल जो होगा अब एल्डिहाइड में ही कन्वर्ट होगा और इसके साथ किसी भी तरह की साइड रिएक्शन नहीं होगी। अगर वन डिग्री अल्कोहल के साथ PDC को यूज किया जा रहा है तो इसके वक्त सोलवेंट का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। अगर PDC के दौरान सोलवेंट डीसीएम यानी डाइक्लोरोमेथेन दिया गया है, ऐसी कंडीशन में वन डिग्री अल्कोहल के थ्रू एल्डिहाइड की फॉर्मेशन करनी है। अगर रिएक्शन का सोलवेंट डीएमएफ हो यानी PDC के साथ डीएमएफ यानी डाईमिथाइल फॉर्मेमाइड दिया गया है, ऐसी कंडीशन में वन डिग्री अल्कोहल के through final compound as a carboxylic acid की फॉर्मेशन होती है जो इस रिएक्शन का मेजर प्रोडक्ट बनता है।
अगर PDC और PCC को आपस में कंपेयर किया जाए तो इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस जो होगा इनके रिएक्शन मीडियम का होगा। क्योंकि PCC का जो रिएक्शन मीडियम होता है वो एसिडिक होता है, क्योंकि इसमें हम HCl use करते हैं, जबकि PDC की फॉर्मेशन के दौरान इसमें वाटर यूज किया जाता है, इसलिए PDC का जो एसिडिक मीडियम होता है वो बहुत ही स्लाइट एसिडिक मीडियम होता है। इसलिए इस तरह की जो साइड रिएक्शन PCC के थ्रू पॉसिबल थी, ऐसी साइड रिएक्शन कभी भी PDC के थ्रू पॉसिबल नहीं हो पाती। अब मान लीजिए इस एग्जांपल में जो हमारे पास स्टार्टर है उसकी रिएक्शन PDC के थ्रू करवाई जा रही है, तो PDC की रिएक्शन में एक चीज तो कंफर्म हो गई, क्योंकि इसका मीडियम एसिडिक नहीं होता है, इसलिए इसमें किसी भी तरह की साइड रिएक्शन पॉसिबल नहीं होगी, जैसा अभी हमने सेम एग्जांपल में PCC को यूज करते वक्त देखी थी। दूसरी चीज ये, इसमें हमको सोलवेंट का ध्यान रखना है, जैसे इसमें PDC के साथ डीएमएफ दिया है, इसलिए इस वन डिग्री अल्कोहल को हम कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देंगे, और अगर PDC के साथ डाइक्लोरोमीथेन दिया है तो इस वन डिग्री अल्कोहल को हम एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देंगे। इस एग्जाम्पल में हमारे पास टोटल तीन तरह की रिएक्शन है और जो हमारे पास स्टार्टर है उसमें सबसे बड़ी स्पेशलिटी ये है कि इसमें वन डिग्री अल्कोहल भी प्रेजेंट है, इसमें सेकेंड डिग्री अल्कोहल भी प्रेजेंट है और इसमें एल्कीन का कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट है। अगर ये रिएक्शन PCC या PDC या Collines reagent या फिर सेरेट ऑक्सीडेशन किया जाता, चूंकि ये सारे के सारे वीक oxidizing agents होते हैं और इसलिए इनसे वन डिग्री अल्कोहल के थ्रू एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होगी, सेकेंड डिग्री अल्कोहल के थ्रू कीटोन की फॉर्मेशन होगी और इस कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का ये ऑक्सीडेशन नहीं कर पाएंगे। अगर हम Jones reagent की बात करें तो Jones reagent जो होता है वो इनके कंपैरिजन में तो स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए ये वन डिग्री अल्कोहल से एसिड की फॉर्मेशन करेगा, सेकेंड डिग्री अल्कोहल से अगेन कीटोन की फॉर्मेशन करेगा, बट ये इतना स्ट्रॉन्ग रीजेंट नहीं होता कि एल्कीन और एल्काइन का ऑक्सीडेटिव क्लीवेज करे, यानी इन दोनों ही केस में ये जो सी डबल बॉन्ड सी होगा ये इनके प्रोडक्ट में as it is carry forward हो जाएगा। अगर रिएक्शन डाइक्रोमेट या क्रोमेट सोल्ट के साथ करवाई जाए या फिर KMnO4 के साथ करवाई जाए तो ऐसी रिएक्शन में ये जो रिएजेंट होता है ये वेरी स्ट्रॉन्ग oxidizing agents होता है, यानी ये वन डिग्री अल्कोहल से एसिड बनाएगा, सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन बनाएगा और साथ में यहाँ पे इस एल्कीन का ऑक्सीडेटिव क्लीवेज कर देगा। यहाँ पे मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि आपको एल्कीन का ओजोनोलिसिस आता है, क्योंकि एल्कीन का जो ऑक्सीडेटिव क्लीवेज होता है वो बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे हम ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में करते हैं। बेसिकली इसमें करते क्या है कि जो कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड होता है इसको रिमूव किया जाता है और जो भी हमारे पास ये sp2 carbon था इसको कार्बोक्सिलिक एसिड यानी COOH में कन्वर्ट कर देते हैं।
जैसे इस एग्जांपल में जो हमारे पास स्टार्टर है, इस स्टार्टर में सेकेंड डिग्री अल्कोहल, वन डिग्री अल्कोहल के साथ यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अगर हम PDC लेंगे तो सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन बनाना है, वन डिग्री अल्कोहल से एल्डिहाइड बनाना है और इस एल्कीन के या फिर एल्काइन के डबल बॉन्ड को एज इट इज रखना है। इसी तरह अगर Jones reagent यूज करेंगे तो अगेन सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन बनाएंगे, वन डिग्री अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन करेंगे और अगेन इस सी डबल बॉन्ड सी के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करेंगे। अगर यही रिएक्शन K2Cr2O7 के साथ एसिडिक मीडियम में होती तो सेकेंड डिग्री अल्कोहल से अगेन कीटोन की फॉर्मेशन करनी है, वन डिग्री अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन करनी है और इस एल्कीन का ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस कर देना है, यानी कि सेम वही ट्रिक यूज करके इसको ब्रेक करना है और इस एल्कीन के दोनों sp2 carbon को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देना है। तो गाइज इस लेक्चर को कंप्लीट रिकॉल करने के लिए आपके डिवाइस की स्क्रीन पर टोटल सिक्स सोल्व प्रॉब्लम दी गई है। चलिए इनको फास्ट डिस्कस करते हैं। नंबर वन, यहाँ पर हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल दिया गया है जिसकी रिएक्शन डाइक्रोमेट सोल्ट के साथ करवाई जा रही है और मीडियम हमारे पास एसिडिक है। ऐसी कंडीशन में सेकेंड डिग्री अल्कोहल से कीटोन की फॉर्मेशन होती है। नंबर सेकेंड, इसमें हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल और वन डिग्री अल्कोहल दोनों प्रेजेंट है। जब Jones reagent के साथ इसकी रिएक्शन होगी तो सेकेंड डिग्री अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा, one degree alcohol carboxylic acid में कन्वर्ट हो जाएगा। नंबर थर्ड, जब Collines reagent के साथ इसकी रिएक्शन होगी तो सेकेंड डिग्री अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट होगा, वन डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा और एल्कीन के डबल बॉन्ड के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं होगी। नंबर फोर, जब इस स्टार्टर के साथ Collines reagent रिएक्ट करेगा तो इसमें रिएक्शन जो होगी केवल सेकेंड डिग्री अल्कोहल के साथ होगी जो कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा और ये इपोक्साइड जो होगा ये अनइफेक्टेड होगा, यानी रिएक्शन में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। नंबर फाइव, इसमें हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल दिया गया है। जब PCC की रिएक्शन डाइक्लोरोमीथेन में करवाएंगे तो वन डिग्री अल्कोहल से एल्डिहाइड की फॉर्मेशन होगी। अगेन डबल या ट्रिपल बॉन्ड जो एल्कीन या एल्काइन के रहते हैं उनके साथ कोई रिएक्शन होगी। नंबर सिक्स, यहाँ पर PDC लिया गया है जो दो सोलवेंट में यूज हो रहे हैं। इसमें ध्यान क्या रखना है, जब PDC डाइक्लोरोमीथेन में यूज होता है तो वन डिग्री अल्कोहल जो होगा वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट होगा और PDC अगर डीएमएफ में यूज होता है तो one degree alcohol carboxylic acid में कन्वर्ट होता है। दोनों में कॉमन चीज क्या है कि सेकेंड डिग्री अल्कोहल जो होगा वो कीटोन में कन्वर्ट होगा और दोनों में ही एल्कीन के डबल बॉन्ड के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं होगी। तो गाइज आई होप इस video lecture में अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के रिगार्डिंग Chromium बेस्ड ऑक्सीडेंट को किस तरह से यूज करते हैं और कब वन डिग्री अल्कोहल से हमें एल्डिहाइड या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड की फॉर्मेशन करनी है या एल्कीन या एल्काइन के बॉन्ड प्रेजेंट है तो अल्कोहल के ऑक्सीडेशन के साथ साथ कब एल्कीन और एल्काइन के बॉन्ड का ऑक्सीडेशन करना है ये आप अच्छे से समझ गए होंगे। हर बार की तरह से ही वीडियो के रेस्ट पार्ट में कुछ क्वेश्चन आपको दिए जा रहे हैं। यहाँ पर टोटल सिक्स क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, जिसमें से तीन क्वेश्चंस आपके डिवाइस की स्क्रीन पर डिस्प्ले हो चुके हैं। आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करके या फिर स्लो डाउन करके या स्क्रीनशॉट लेके इन सभी सिक्स क्वेश्चंस को सोल्व करना है और फिर मेरे साथ डिस्कस करना है। I hope आपने ये सभी क्वेश्चन को सोल्व किया होगा। चलिए अब इनको डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल दिया गया है और सेकेंड डिग्री अल्कोहल के रिस्पेक्ट में अगर हम स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं या फिर वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं, दोनों ही कंडीशन में कीटोन की फॉर्मेशन होती है। बट ध्यान में ये रखना है कि अगर हमारे पास सेकेंड डिग्री अल्कोहल है तो कब हमको पॉप रूल लगाना है उसको हम सेपरेट वीडियो में अच्छी तरह से समझेंगे। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सेकंड में एक तो हमारे पास वन डिग्री अल्कोहल है और एक हमारे पास एल्कीन का डबल बॉन्ड है। जब PDC या फिर Jones reagent के साथ रिएक्शन करवाएंगे, दोनों ही केस में कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन के साथ किसी भी तरह की रिएक्शन नहीं होगी और PDC के रिस्पेक्ट में ये वन डिग्री अल्कोहल जो होगा रिएक्शन करके एल्डिहाइड में कन्वर्ट होगा, जबकि Jones reagent जो होता है वो PDC से पावरफुल होगा, इसलिए वन डिग्री अल्कोहल जो होगा इसमें कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी तरह इस क्वेश्चन के थर्ड पार्ट में जब रिएक्शन KMnO4 और H पॉजिटिव के साथ होगी तो वन डिग्री अल्कोहल जो होगा वो कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट होगा और साथ में इस एल्कीन का ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस हो जाएगा, जिससे हमारे पास इन दो कंपाउंड की फॉर्मेशन होगी। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हमारे पास Jones reagent दिया गया है। Jones reagent जो होता है वो वन डिग्री अल्कोहल को एसिड में कन्वर्ट कर देता है, बट एल्कीन या एल्काइन के साथ किसी भी तरह की कोई रिएक्शन नहीं करता है। तो अब आपकी डिवाइस की स्क्रीन पर रेस्ट थ्री क्वेश्चन यानी four to six question mention है और आपको इनको भी सोल्व करना है। आई होप आपने इन क्वेश्चन को सोल्व करा होगा। चलिए इन क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में जब PCC के साथ रिएक्शन होगी तो इससे वन डिग्री अल्कोहल जो होगा वो एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। चूंकि PCC या PDC या कोलिन्स या sarett reeagent कभी भी एल्डिहाइड के साथ रिएक्शन नहीं करते हैं, इसलिए ये aldehyde as it is carry forward हो जाएगा। इसमें ध्यान में ये रखना है वन डिग्री अल्कोहल जो है उसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री दी गई है और जैसी स्टीरियोकेमिस्ट्री दी गई है वैसी स्टीरियोकेमिस्ट्री ऑक्सीडेशन के बाद कैरी फॉरवर्ड होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमारे पास यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दिया गया है जो कि वन डिग्री अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर सिक्स में Jones reagent दिया गया है जो वन डिग्री अल्कोहल को वाया एल्डिहाइड होते हुए कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट करता है और इसी कारण से ये एल्डिहाइड को भी कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। आई होप आपके ये सभी के सभी सिक्स क्वेश्चन करेक्ट हुए होंगे। इन क्वेश्चन के रिगार्डिंग या फिर वीडियो में किसी भी क्वेश्चन या एग्जाम्पल के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।
ਨਾ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਬਣੀ ਮੂਡ ਜੱਟ ਦਾ ਵਿਗਾੜੇ ਯਾਰ ਮਹਿਫਲਾਂ 'ਚ ਬੈਠਾ ਪੈਗ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਚਾੜੇ ਘਰੋਂ ਮਾੜੇ ਹੋਣੇ ਆ ਪਰ ਦਿਲ ਦੇਣਾ।